आज हम बात करेंगे कि उदाइपूर एहमदाबाद रेलवे लाइन पर हुए विसफोट और इसके बाद तीसरे दिन चाच कहा तक पहुँची दो एडीजी ने उदाइपूर में अपने नोट्स में क्या कुछ लिखा उस पर भी बात करेंगे शहर में एक्टिव मोड में हुई पुलिस पर भी बहुत कुछ बताएंगे साथी रेलवे ट्रैक पर महिला और उसकी बच्ची की जान बचने की वजह भी बताएंगे नमस्कार मैं हूँ भाबनाव्यास आप अपनी खबरे हम तक भेज सकते हैं 941-380-2327, फोन नमबर पर आप अपनी खबरे भेजे उदापूर एहंदाबाद रेलवे लाइन पर सित ओडा रेलवे पुल पर ब्लास्ट मामले में तीसरे दिन मंगलबार को राज्यसरकार के विशेश निर्देश पर सोजी के ADG अशोगरा ठोड और इंटैलिजन्स के ADG S. सैंग्थीर ओडा आए दौनों ने करीब दो घंटे से ज्यादा समय एक एक जगह से सबूतों को करीब से देखा दौनों अधिकारियों ने अपने लोट्स में लिखा कि हमला पूरी प्लानिंग से किया गया जाश में मिले सबूत आतन की वार्दात की तरफ इशारा कर रहे हैं दूसरी तरफ पुलिस लोकल एंगल पर भी फोकस कर रही है शित्र में एक्टिव 3-4 बाइड राइडर्स ग्रुप की तलाश में जुटी है पुलिस ने इन में से कुछ यूखो को पकड़ा भी है जो ज़्यादा तर नाबालिग है इस गैंग ने मार्च में चलती बस पर पुल से पत्राव किया था ये युवक ओडा के आसपास छोटे फला के रहने वाले बताय चा रहे हैं पुलिस सूत्रों की माने तो अधिक्तर पढ़ाई छोड़ चुके हैं इलाके में अपना दबदबा बनाने के लिए पहले भी कई बार पत्राव और काकर डूंगरी कांड में उबद्रव के तौराण शामिल रहे हैं इसानिय होने से इनके लिए पहाडी और जंगलों में छिपना आसान है ओडा के जिस रेल्वे ब्रिज पर ब्लास्ट हुआ वहाँ भी ये युवक अकसर बैठे रहे हैं ADG राटोर ने अपने नोच में लिखा है कि हमले को पूरी प्लानिंग के तहट किया गया इसका निशाना ट्रेन और ट्रेन में बैठे सेग्रो पैसेंजर्स थे इस्थानिये लोगों की कर्तूत की आशनकाओ को उन्होंने कम बताते हुए कहा कि ब्लास्ट के बाद मिले सबूतों को देखते हुए प्राथमिक तौर पर इसे आतंग की हमला कहा जा सकता है वहीं इंटेलिजेंस के ADG सैंटीर ने कहा कि इस मामले में जाच जारी है कुछ बता पाना जल्दबाजी होगी विसफोर्ट की इंटेंसिटी और जो हालात मिले उसे देखकर ही आतंग की घटना ही मानी जा सकती है विसफोर्ट के पीछे डर और आतंग के साथ जरहानी की मंचा हो सकती है इस हमले के पीछे किस संगठन या ग्रुप का हाथ है ये अभी नहीं कहा जा सकता इस बीच के इंटे सरकार की और से भी एक स्पेशल टीम तौपहर को मौका स्थर पर पहुँची और रपोर्ट तैयार की इसमें आधा दर्जन से ज्यादा IPS अधिकारी शामिल थे उनके साथ ATS और इंटेलिजन्स के अधिकारी भी मौचुद थे करीब 11 वजे दोनों अधिकारी पहुचे उद्यकुर S.P. विकाश शर्मा और ATS के ASP अनंत कुमार भी उनके साथ थे टाठोर ने बारीकी से एक-एक चीज़ को समझा इसके बाद ATS की जार्ज के बारे में पूछा इस पर ATSP अनंत कुमार ने विस्तार से अब तक मिले सबूत और विस्तार से की गई चार्ज के बारे में बताया केस वर्काउट करेंगे इन्वेस्टिगेशन के क्या-क्या आयाम हो सकते हैं उन पर अभी स्पार्ट पे विचार मुच्छ किया है अभी कुछ प्रश्ण हमारे बखाया है तो उन प्रश्णों पर आपस में जब सावविक चर्चा करेंगे ब्रेंस्टार्मिंग करेंगे तो उसके बाद इसे और स्पर्श्ट होगीक लेकिन विश्वास है कि य costume सर्भेड अभी जिस तरीके प्लास्ट पावरब्राष्ट था यह क्या इंटецशन उनकी पूरी यह किसी संगठन से जुड़े हुए लोगों का हाथ इसमें पता कर लेंगे तब आपको बताते हैं मैं तो आप से यह कह रहा हूं कि जब पता कर लेंगे तो आपको बिल्कुल ब्लास्ट के बाद G20 समेरन को लेकर इंदिनों पुलिस एक्टिव मोड पर है जाच एजन्सियों से लेकर जिला पुलिस अपने अपने सर पर जाच कर रही है सड़कों पर आने जाने वालों को लेकर शेहर में रुकने वाले लोगों की जाच की जा रही है ताकि कोई भी संदेक्द व्यक्ति से पूछ ताच की जा सके शेहर के बसस्तिन और रेलवे स्टेशन पर भी डॉक्स पसड़कों पर रात को जाँच बढ़ा दी गई है। आने जाने वाले वाहनों की जाँच की जा रही है और संदिक्द गतिविरियों पर नजर रखी जा रही है। दूसी और ब्लास्टिंग मामले में पुलिस और जाँच एजन्सिया हर एंगल पर सकती के साथ जाँच कर रही है। पुलिस ने बावरमाल चित्र में बंदपड़ी ख़दानों के बारे में जानकारी ली है। कौन सी माइन्स कप से बंद है? कौन-कौन वरकर वहां पुलिस इस एंगल से भी अपनी जाँच कर रही है कि इस ब्लास्ट के पीछे इनी माइनिंग में काम कर चुका ये वक तो शामिल नहीं है। कूद गई। गनी मत रही की ट्रेन के लोको पाइरिट की सूझ बूझ से महिला और उसकी आठ साल की बच्ची की जान बच गई। इधर हाथ से के बात करी 15 मिनट ट्रेन रवाना हुई। मौके पर पहुंची 108 की साहता से घायल महिला और उसकी बच्ची को हॉस्पिटल पह बैठक वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माध्यम से मंगलबार को आयजुत की गई। बैठक में स्वतंत्र, निश्पक्ष, वपारदर्शी चुनास संपन्द कराने के लिए कानून व्यवस्था बनाने वशुरक्षा संबंदित इंतजामों पर विस्तार से चर्चा की गई। राजस्तान वा गुझराथ के सरधी जिलो के कलेक्टर आसफी वा अन्य अधिकारियों, वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माध्यम से हुई इस महत्यपूर्ण बैठक में गुझराथ के साबरकाथा अरावली वा मही सागर जिलो के कलेक्टर वा स्पी जुडेग् राजस्तान से उदाइपूर डूंगरपूर वबासपड़ा के अधिकारियों ने महत्यपूर्ण विश्यों पर जानकारी देते हुए चर्चा की। महिलाएं अपने आपको सुंदर एवं चहरे को खुबसूरत बनाने के लिए नित नए प्रोडेक्स का उप्योग करती हैं। रंग को बढ़ाने के लिए प्राकृतिक त्वच्चा के कार्यों को उत्ते जित करती हैं। तो यह थे आज की समाचार। कल फिर में लेंगे तब तक के लिए नमस्कार।